Welcome to super fast English academy दोस्तों। आज का आपका जो टॉपिक होने वाला है वो conjunction का टॉपिक होने वाला है। इसमें बहुत सारे एरर्स आपको देखने को मिलेंगे। सबसे पहले मैं आपको conjunction का बेस कराऊंगा, उसमें चार पांच क्वेश्चन जो ऐसे होंगे जो आपका बेस से डिपेंड करेंगे, बाकी आगे आने वाले क्वेश्चंस उस बेसिक से काफ़ी मिलते जुलते होंगे और फिर उसके बाद इसका जो लेवल है वो थोड़ा बढ़ जाएगा। ठीक है, तो सब टाइप का मैं आपको conjunction करा दूंगा। और अगर आपने पहले कभी नहीं पढ़ा है तो मुझे लगता है अगर नहीं भी पढ़ा है फिर भी मैं इस वीडियो में एमसीक्यू के माध्यम से समझा दूंगा पूरा डीपली। और ज़्यादा पढ़ना है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, एक नया भी ज़्यादा जब जोड़ने की बात रही मतलब वो conjunction ही होगा और कोई जोड़ता ही नहीं है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, देखो conjunction जोड़ता है। आगे conjunction are, conjunction कौन सा है, देखो एंड भी जोड़ता है, राम एंड श्याम, when भी जोड़ता है, आपने सेंटेंस देखे होंगे, बट भी जोड़ता है, मतलब ऑल ऑफ these में से बोल सकता हूँ। चलिए अब हम बात करते हैं आगे, Mohit Rahul, Mohit and Rahul went to market. अब देखो दो नाम दे रखे हैं और ज्यादातर जो सेट आ रहा है वो हमारा ए वाला ऑप्शन आ, आ रहा है, यानी कि Rahul, आ, Mohit and Rahul went to market, यानी मोहित और जो राहुल है वो क्या है, मार्केट गया था। अब यहाँ आने को तो देखो और भी आ सकता है, लेकिन ज़्यादातर जो प्रायोरिटी है वो एंड वाली है, क्योंकि पॉजिटिव सेंटेंस और मैक्सिमम प्रायोरिटी क्या है कि एंड की यहाँ पर बन रही है, तो यहाँ पर मैंने एंड लगा दिया। एक और बात देखो, अगर हम एंड लगाएंगे तो इसका मतलब है कि मोहित और राहुल दोनों के दोनों मार्केट गए, लेकिन अगर हम और लगा देंगे तो इसका मतलब है मोहित और राहुल इन दोनों में से एक गया, कोई भी हो सकता है लेकिन एक गया मार्केट। तो और लगाने से मतलब एक आ जाता है और एंड लगाने से जितना भी दे रखा है वो सब आ जाता है। आगे देखिएगा, many of us believe that science is something modern dash the truth is otherwise. तो देखो यहाँ पर जो कॉन्सेप्ट है वो यहाँ पर देखो दो, यहाँ पर जो दो दे रखा है वो थोड़ा सही है, यानी कि यहाँ पर यूज बिल्कुल सही यूज हो रहा है। आगे देखो गिव मी टी कॉफी, यानी कि मुझे चाय। अब देखो यहाँ पर अगर आप किसी से मांग रहे हैं तो आप या तो चाय मांगेंगे या कॉफी मांगेंगे, एक साथ तो दोनों नहीं मांग सकते ना। तो देखो यहाँ पर जब दोनों में से अगर एक की बात की जा रही, अभी बताया था क्या आता है, और आता है, तो और आ जाएगा। विच सेंटेंस इज करेक्ट, कौन सा सेंटेंस इसमें से सही है, देखिए समझाता हूँ। यहाँ पर लिखा make haste lest you should not miss the train. सबसे पहले इसका कॉन्सेप्ट मैं समझा देता हूँ। जो ये लेस्ट लिखा है, लेस्ट के बाद शुड आता है, ये आप एक कॉन्सेप्ट तो ये हो गया, इससे क्वेश्चन बनता है। लेस्ट के बाद वो वुड can could पता नहीं क्या लिख देता है, तो लेस्ट के बाद क्या आता है, शुड आता है। एक और बात देखो, जब लेस्ट यूज हो रहा है, लेस्ट एक नेगेटिव वर्ड होता है और लेस्ट जब ऑलरेडी नेगेटिव है तो मतलब आगे इसमें कोई नेगेटिव यूज नहीं करेंगे, मतलब यहाँ से नॉट हट जाएगा, इसलिए ये वाला जो सेंटेंस है वो गलत है। दो कॉन्सेप्ट है याद रखना, लेस्ट के बाद शुड का यूज होता है और लेस्ट में कभी भी हम not use नहीं कर सकते। देखो मैं याद दिलाता हूँ आपको, अनटिल एक ही एल आता है, अनटिल है ना, और एक होता है, ठीक है, अनलेस। इन दोनों में क्या होता है, कभी भी नॉट यूज नहीं होता क्योंकि ऑलरेडी इनके अंदर नॉट छुपा होता है। ऐसे ही लेस्ट वाला होता है, उसमें भी नॉट होता है। आगे देखिए सेकंड वाला सर आ, सही है गलत है बताता हूँ। देखो make haste lest you should miss the train, ये ठीक है, ये ठीक है, सेंटेंस मतलब सही है, इसमें कोई गलती नहीं है। लेस्ट के बाद शुड का यूज होता है, ये मतलब ठीक है। वो सेंटेंस नहीं, नहीं ये नहीं, मतलब बी वाला हम यहाँ बोल सकते हैं। आगे देखो विच सेंटेंस इज करेक्ट, कौन सा सेंटेंस है जो करेक्ट है। देखो अभी बताया था अनलेस के साथ नॉट का यूज नहीं होता, जब नॉट का यूज नहीं होगा तो डू भी हट जाएगा, तो ये सही क्या बचेगा, unless you labour hard you will fail. जब तक तुम तगड़ी वाली मेहनत नहीं करोगे बट फेल हो जाओगे। तो देखो यहाँ पर लेबर वर्ड आ रहा है, लेबर का थोड़ा बता देता हूँ आपको। देखो अब होता क्या है, आपने यहाँ पर लेबर का, आपसे अगर कोई पूछता है कि सर लेबर का मतलब क्या होता है, आप आपने देखा होगा जब भी हमारे घर में या फिर कहीं खेतों में कोई काम होता है तो हम क्या बोलते हैं कि सर लेबर को ले आओ, लेबर काम करेगी ये, है ना, लेबर नहीं आई अभी काम नहीं होगा, लेबर नहीं आई। वो एक्चुअल में हम गलत बोलते हैं क्योंकि लेबर का तो मतलब होता है काम करना। यहाँ पर बताओ डू नॉट डज नॉट, ये कभी इज आर एम नॉट, ये वर्ब आता है ना इसके बाद, तो लेबर तो वर्ब हो गया, वर्ब का मतलब इसमें ना आ जाए मतलब काम करना। तो लेबर का आप ये बताओ काम करने वाले को ला रहे हो ना कि काम करना को, तो आप काम करने वाले को क्या बोलना चाहिए आपको, लेबरर। क्या बोलना चाहिए आपको, लेबरर कि ठीक है, मतलब लेबरर नहीं है। लेकिन हम क्या है कि बोलते रहते हैं लेबर लेबर, तो वो लेबर गलत है, लेबर नहीं होता लेबरर होता है। काम करने वाले आ रहे हैं ना, खेत में अगर जाएंगे तो काम करने वाले जाएंगे, अगर कहीं किसी कंपनी में अगर काम करना तो काम करने वाले आ रहे हैं ना कि काम करना। भाई काम करने वाले आएंगे तो काम हो जाएगा, मतलब लेबरर कहना चाहिए आपको। समझ में आ गया, जैसे टीचर माने पढ़ाना और टीच मतलब पढ़ाना। तो अगर कोई आ रहा है, मैं यही तो बोलूंगा टीचर आ रहे हैं, मैं ऐसे थोड़ी बोलूंगा टीचर आ रहे हैं, नहीं ना। तो वही मैंने आपको यहाँ पर समझाने की कोशिश की। एक और देखो लेबर रूम भी होता है। लेबर रूम क्या होता है, जिसके अंदर you know जो भी लेडीज होती है उनका जो बच्चा पैदा होता है, जो रूम होता है हॉस्पिटल के अंदर, उसे बोलते हैं लेबर रूम। ऐसा मत समझ लेना कि भाई ये लेबर रूम है, ठीक है। जैसे गेस्ट रूम होता है तो गेस्ट रूम में क्या होता है, जाओ गेस्ट जाएंगे और आराम से उसमें बैठ जाएंगे। आपने सोचा कि यार हॉस्पिटल में लिखा हुआ था लेबर रूम, मतलब क्या हो गया, हम तो लेबर हैं, मतलब आप तो नहीं हो बट जो लेबर होंगे वो सोचेंगे यार मतलब हम तो लेबर हैं और हॉस्पिटल वालों ने कितना अच्छा इंतजाम कर रखा है रे, मतलब स्पेशली अच्छा हमारे लिए रूम बना रखा है, आओ लेबर वालों और यहाँ पर आकर के बैठ जाओ। तो जो लेबर रूम है वो लेबर रूम का मतलब होता है उसके अंदर क्या होता है कि बच्चे पैदा होते हैं, मतलब जो है ना डिलीवरी वगैरह होती है। चलिए आगे नहीं, अब बहुत डीपली हो जाएगा। आगे देखो unless you labour hard you will fail, unless you labour, ये ठीक है, ये वाला सेंटेंस एकदम सही है। आगे देखिएगा Conjunction is not, conjunction क्या है, देखो राम, ना ना ये तो नाम है किसी का, तो यहाँ पर ये नहीं है। देखो एंड भी जोड़ता है, बट भी जोड़ता है, इफ भी जोड़ता है, conjunction जो कंडीशनल सेंटेंस है। करेक्ट सेंटेंस इज, अब इसमें करेक्ट ढूंढना है। देखो I do not know that, देखो ये गलत है। आपको पता है लगातार दो conjunction एक साथ नहीं आते, ये कॉन्सेप्ट है, हर कॉन्सेप्ट को मैं समझा रहा हूँ, बाकी तो मैं इसमें ऑप्शन भी लगा सकता हूँ। लगातार दो conjunction नहीं आते, पहला वाला गलत हुआ। आगे देखो he asked He asked me that if, तो देखो इसमें भी दो conjunction लगातार हैं, that if वाला, तो देखो ये भी नहीं हो सकता। आगे देखो he asked me if the was absent, ये भी गलत है क्योंकि दा वॉज एब्सेंट का मतलब क्या हुआ, नहीं। हाँ अगर मैं यहाँ पर मान लो अगर मैं इसे शी कर देता हूँ, she is, she was absent, तो बिल्कुल सही है, क्योंकि अगर कोई ना कोई एब्सेंट तो कोई मेल या फीमेल ही होगा ना, दा कैसे लेट हो जाएगा। तो देखो यहाँ पर हम बात करते हैं, अगर आप यहाँ पर शी लगा दोगे तो ये सही हो जाएगा, अगर आप शी नहीं लगा रहे हैं तो इसमें नन ऑफ these का ऑप्शन सही आएगा। देखो इन दोनों सेंटेंसों को किससे जोड़ रखा है इसने, इफ से जोड़ रखा है, एक ही conjunction सिर्फ आता है जोड़ने के लिए। आगे चलो, आगे देखो make haste lest you miss the train, ये तो मैंने I think बता रखा है। आगे देखो विच सेंटेंस इज करेक्ट, ये भी मैंने करवा दिया, conjunction conjunction ये भी बता दिया। चलिए अब इस पर आ जाओ। देखो although he is poor but he is happy and contented, तो देखो यहाँ पर आपको मैं सीधे सीधे भाषा में बोल देता हूँ, जो कॉन्सेप्ट समझाने लिए नहीं है, जो फिक्स है उनको तो मैं बोल ही देता हूँ, आपको याद करना है। तो देखो ऑल दो के साथ आपको याद रखना है कि जो ऑल दो यहाँ पर यूज हो रहा है, ऑल दो के साथ हमेशा बट का यूज नहीं, यट का होता है, ऑल दो यट का यूज होता है। तो यहाँ पर जो ये बट they रखा है, इस बट की जगह पर क्या आना चाहिए, यट आना चाहिए, वाई ई टी, क्योंकि ऑल दो के साथ यट का यूज होता है। ऐसे not only के साथ बट आल्सो, आइदर के साथ और, नाइदर के साथ नॉर, ठीक है। तो ये क्या है, आपको याद रखना है, ये फिक्स होते हैं। तो ऑल दो के साथ क्या आएगा, जो conjunction आएगा वो यट आएगा। आगे the choice is between glorious death और लाइफ, आपको मैंने क्या बताया, देखो कल मैंने बताया था बिटवीन के साथ एंड आता है, not only के साथ बट आल्सो आता, अभी बताया था ऑल दो के साथ क्या आता है, यट आता है। तो ऐसे यहाँ पर देखो बिटवीन आ रहा है, बिटवीन के साथ क्या आएगा, बिटवीन के साथ एंड आएगा, तो और नहीं, यहाँ पर एंड conjunction आएगा, तो यहाँ एंड लगा दो। आगे not only he goes to my house but also stay here, सोचो इसमें क्या गलती हो सकती है, सोचो जल्दी से, फिर मैं बताता हूँ आपको। ये कॉन्सेप्ट थोड़ा सा आपको ध्यान से पढ़ना होगा। देखिए मैं आपको बता देता हूँ, नॉट ओनली बट आल्सो का जो आप यूज कर रहे हैं उसमें होता क्या है कि देखो मैं थोड़ा थोड़ा समझना पड़ेगा यार, इतना ईजी नहीं है, मतलब यहाँ पर समझाने में थोड़ा प्रॉब्लम होगा। नॉट ओनली के बाद यहाँ पर कुछ लिखना होता है, फिर, फिर लिखना होता है आपको बट आल्सो, फिर यहाँ पर भी आपको कुछ लिखना होता है। मतलब क्या हुआ, इन दोनों में जो भी चीज आएगा वो एक ही चीज आएगी। मतलब अगर वर्ब है तो वर्ब ही आएगी इन दोनों में, नाउन है तो नाउन ही आएगा, एडजेक्टिव है तो एडजेक्टिव ही आएगा। मतलब आप ये नहीं कह सकते कि इसमें देखो इस यहाँ पर जो भी चीज आप लिखोगे उसमें आप नाउन भी सेट कर रहे हैं, वर्ब भी सेट कर रहे हैं ना, ना दोनों में एक ही कंडीशन आएगी, बस खत्म। अब ज्यादा मत समझो। देखो ये देखो नॉट ओनली के बाद ये देखो सब्जेक्ट और वर्ब आ रहा है, फिर सब्जेक्ट वर्ब, ये पूरा एक सेंटेंस आ गया। आगे देखो बट आल्सो के बाद यहाँ पर सिर्फ सब वर्ब वर्ब आ रही है, तो इसका मतलब क्या हुआ कि दूसरे वाले सेंटेंस के बाद क्या आ रही है, स्टार्टिंग वर्ब से हो रही है, जबकि पहले में क्या हो रहा है, नॉट ओनली के बाद क्या आ रहा है, ही आ रहा है, ये गलत है। जबकि दोनों में एक ही करना है, तो देखो इसके बाद क्या आ रहा है, वर्ब आ रहा है, तो मतलब नॉट ओनली के बाद ही वर्ब आना चाहिए। तो आप ऐसा करो ही को बाहर निकाल दो, तो ही आ जाएगा यहाँ, तो ये हो जाएगा he not only goes to my house but also stays here. समझ में आ गया? तो ही आगे आ जाएगा, बचा क्या नॉट ओनली, फिर नॉट ओनली के बाद वर्ब आ रही, देखो यहाँ भी वर्ब आ रही, मतलब ये कॉन्सेप्ट हो गया सही। He will either do the work else return the money. अभी मैंने क्या बताया था, अभी मैंने बताया था कि आइदर के साथ क्या था, और आता है, क्या आता है, और आता है। तो यहाँ पर जो एल्स दे रखा है इसकी जगह पर क्या आ जाएगा, और, तो ये हो जाएगा आइदर और। ठीक है, ये कॉन्सेप्ट अगर आपके क्लियर हो रहे हैं मतलब आपकी इंग्लिश अच्छी होती जा रही है। I do not know that he will come और नॉट, ये समझना है थोड़ा सा, मैं आपको डीपली बताता हूँ। देखिए मुझे नहीं पता कि वो आएगा या फिर नहीं आएगा, तो कभी भी अगर दैट ऐसा केस कभी लिख रहा है तो देखो दैट की जगह पर पहले तो यहाँ पर वेदर आएगा, क्योंकि क्योंकि पता है लास्ट में आपको और नॉट दे रखा है, तो याद रखना अगर और नॉट लास्ट में आ रहा है तो आपको दैट से नहीं जोड़ना, उसे वेदर से जोड़ना है। किससे जोड़ना है, वेदर से जोड़ना है। तो यहाँ पर आप शो कर दीजिए, वेदर लिख दीजिएगा। ठीक है, तो ये क्या है, आपको छोटी छोटी चीजें हैं जिन पर आपको ध्यान रखना है। ठीक है, तो और भी आपको डिटेल में आपको पूरा बताता हूँ। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, वेदर आ जाएगा, तो वेदर लिख दीजिए क्योंकि लास्ट में और नॉट आ रहा है। आगे एक क्वेश्चन और है आपका, ये देखिएगा। आगे क्वेश्चन है कि I have never seen him, मैंने उसे कभी नहीं देखा, नॉर हर्ड अबाउट इट, ना ही उसके बारे में कभी सुना है। तो ये कॉन्सेप्ट क्या होता है कि यहाँ पर जो नॉर लिख रहा है उसकी जगह क्या हो जाएगा, और हो जाएगा। सर क्यों हो जाएगा, क्योंकि नेवर के बाद और का यूज होता है, ना कि नॉर का, क्योंकि ऑलरेडी नेगेटिव वर्ड आ रहा है तो बताओ नेगेटिव तो यूज करेंगे नहीं, नेवर नेगेटिव है ना, तो देखो नॉर भी नेगेटिव है, जब ऑलरेडी नेगेटिव वर्ड आ गया तो नॉर यूज नहीं करेंगे, तो यहाँ पर क्या यूज करेंगे, और यूज करेंगे, क्योंकि वो नेवर के साथ क्या था आगे और होता है। तो दोस्तों ये मैंने आपको पूरे कॉन्सेप्ट आपको समझाए, I hope बहुत अच्छा लगा होगा, सारे कॉन्सेप्ट आपके समझ में आ गए होंगे। और इसके साथ ही साथ अब क्या करना है आपको, आने हैं चेक करना है कि हाँ मेरे को कुछ समझ में आ रहा है या फिर नहीं आ रहा। बहुत सारे कॉन्सेप्ट बचे हुए हैं और भी मैं आपको बता दूंगा। दोस्तों वीडियो को लाइक करें, एक लाइक तो ज़रूर दें और इसे शेयर करें, अपने दोस्तों में शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करवाइए। मिलता हूं मैं आपको नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।